आज हम जानेंगे चित्त की पांच अवस्थाओं के बारे में। जैसा कि Patanjali yoga sutra के samadhi pada के दूसरे श्लोक में कहा गया है, योग चित्त वृत्ति निरोध। योग किसे कहते हैं? योग चित्त की वृत्तियों के निरोध को कहते हैं। तो वहीं यहाँ पे बताया गया है कि निरोध जो है चित्त की सभी भूमियों पे होना चाहिए। तो चित्त की पांच भूमियाँ व्यास जी ने अपने vyas bhasya में बताई है। चित्त की पांच भूमियाँ कौन-कौन सी है? मूढ़ अवस्था, क्षिप्त अवस्था, विक्षिप्त अवस्था, एकाग्र अवस्था और निरुद्ध अवस्था। तो आइए जानते हैं ये पांच अवस्थाओं के बारे में। सबसे पहले जानेंगे मूढ़ अवस्था के बारे में। अवस्था का नाम है मूढ़ अवस्था। गुण का परिणाम, मतलब इसके गुण का परिणाम क्या मिलता है, ठीक है, किसके परिणाम के थ्रू ये मिलता है, तो वो है तम के प्रधान होने से मूढ़ अवस्था मिलती है। और रज और तम यहाँ पे गौण रहता है, गौण का मतलब है दबा हुआ रहता है। फिर गुण वृत्ति, कौन कौन से गुणों में वृत्ति होगी? निद्रा, तंद्रा, मोह, भय, आलस्य, दीनता, भ्रम आदि की वृत्ति होगी, ये सब ज़्यादा होगा। दशा कैसी है? व्युत्थान दशा है। वृत्ति, वृत्ति उसकी सर्वथा है, मतलब हमेशा ये रहेगी। वृत्ति का स्वरूप कैसा है? अस्वाभाविक। अस्वाभाविक इसलिए क्योंकि चित्त का जो स्वरूप है या वृत्ति का जो स्वरूप है वो सत्व है, तो यहाँ पे अस्वाभाविक बताया गया है। स्थिति और गति कैसी रहेगी ऐसे मनुष्यों की? नीच मनुष्य रहेंगे, ये नीच मनुष्यों की गति ऐसी होती है। निमित्त धर्म क्या रहेगा उनका, वो कैसे धर्म करेंगे? काम करेंगे, क्रोध करेंगे, लोभ और मोह करेंगे। उनकी प्रवृत्ति कैसी बन जाती है? वह अज्ञानी, अधर्मी, राग और अनऐश्वर्य वाले होंगे। दूसरा हम लोग देखेंगे क्षिप्त अवस्था। क्षिप्त अवस्था किसे कहते हैं? जिसमें रज की प्रधानता हो। गुण का परिणाम क्या हो? रज की प्रधानता की वजह से क्षिप्त अवस्था होती है, जहाँ पे तम और सत्व कम होते हैं। गुण की वृत्ति कैसे होती है? कौन-कौन से गुणों की वृत्ति होती है? दुख, चंचलता, चिंता, शोक, संसार के कामों में प्रवृत्ति, ऐसे इनके गुण होंगे। इसकी भी दशा क्या होगी? व्युत्थान होगी। इसकी भी वृत्ति कैसी होगी? सर्वथा होगी। चित्त का वृत्ति का स्वरूप क्या है? अस्वाभाविक। स्थिति गति कैसी है? साधारण संसारी मनुष्यों की स्थिति ऐसी होती है, क्षिप्त अवस्था में बत-, जानी जाती है। <clears throat> निमित्त धर्म क्या होंगे उनके? वो राग और द्वेष करेंगे। उनकी प्रवृत्ति कैसी होगी? अज्ञान, अधर्म, राग, अनैश्वर्य, या फिर कभी-कभी क्या हो सकता है? ज्ञान, धर्म, वैराग्य और ऐश्वर्य। तीसरी है विक्षिप्त अवस्था। यहाँ पे सत्व प्रधान होगा और रज और तम कम होगा। गुण की वृत्ति कैसी होगी? गुण वृत्ति क्या होगी? सुख, प्रसन्नता, क्षमा, श्रद्धा, धैर्य, चैतन्यता, उत्साह, वीर, दान और दया, ये सब गुण की वृत्तियां होंगी।
दशा कैसी होगी? व्युत्थान होगा, व्युत्थान ही होगा, बट कभी-कभी समाधि का आरंभ या इसके बाद समाधि का आरंभ हो जाएगा। वृत्ति सर्वथा एकाग्रता आरंभ, अगर ये सत्व प्रधान रहेगी, समाधि आरंभ होगी तो इसकी एकाग्रता कैसे होगी? आरंभ होगी एकाग्रता। फिर यहाँ वृत्त का स्वरूप क्या है? अस्वाभाविक, ये भी स्वरूप नहीं है इसका। स्थिति कैसी होगी? ऊंचे मनुष्यों की, जिज्ञासुओं की, जो मुमुक्षु हैं, जो जानने की इच्छा रखते हैं, उनकी ऐसी स्थिति होगी, विक्षिप्त अवस्था। निमित्त धर्म क्या होंगे उनके? अनासक्ति, निष्काम कर्म, ये उनके धर्म होंगे, ऐसा धर्म वे करेंगे। प्रवृत्ति कैसी होगी? ज्ञान करने वाली, धर्म वाली, वैराग्य वाली और ऐश्वर्य वाली। चौथी अवस्था है एकाग्र अवस्था। यहाँ पे सत्व प्रधान होता है, रज और तम वृत्ति मात्र होता है, मतलब थोड़ा होता है, बहुत ही कम होता है। गुण की वृत्ति कैसी होगी? तटस्थ, मतलब दृढ़ होगी। दशा कैसी होगी? योग की और संप्रज्ञात समाधि यहाँ पे मानी जाएगी। वृत्ति कैसी होगी? एकाग्र, एकाग्र मतलब कंसंट्रेटेड होगी, क्योंकि यहाँ पे बताया गया था विक्षिप्त में कैसी है, एकाग्रता का आरंभ हो जाता है, तो वहाँ आरंभ हो जाएगा तो यहाँ एकाग्रता एस्टैब्लिश हो जाएगी। वृत्ति का स्वरूप कैसा है? स्वाभाविक है। अब ये सत्व प्रधान हो गई, रज और तम वृत्ति मात्र बच गए, तो इसका वृत्ति का स्वरूप जो है ये स्वाभाविक हो गया, मतलब यही स्वरूप होता है। फिर स्थिति कैसी है उसकी? योगियों की गति क्या होगी? योगियों की एकाग्र अवस्था होती है। निमित्त धर्म क्या होगा? अपर वैराग्य। प्रवृत्ति कैसी होगी? वस्तु का यथार्थ ज्ञान, मतलब उनको यथार्थ मतलब सच्चा ज्ञान होगा। फिर चौथी अवस्था है निरुद्ध, पांचवी अवस्था है निरुद्ध अवस्था। गुणों का बाहर से परिणाम बंध, चित्त सत्व में निरोध परिणाम संस्कार शेष, मतलब यहाँ पे क्या होता है कि बाहर से परिणाम नहीं होता है गुणों का। अब चित्त क्या है? सत्व के कंट्रोल में होता है और वहाँ पे परिणाम सिर्फ उतना ही है जो पिछले संस्कारों का कलेक्शन वहाँ जो बच गया है, बस उतना ही वहाँ पे संस्कार होगा, अलग से कोई संस्कार अब वहाँ नहीं जाएगा। फिर गुण की वृत्ति कैसी है? स्वरूप स्थिति, मतलब जैसी उसकी होनी चाहिए वैसी स्थिति वहाँ पे है। दशा कैसी है? योग की और असंप्रज्ञात समाधि की। वृत्ति कैसी है? सर्ववृत्ति निरोध, अब यहाँ पे सारी वृत्तियाँ जो हैं उनका निरोध हो जाता है।
वृत्ति का स्वरूप कैसा है? वृत्ति का स्वरूप वैसा ही है जैसा चित्त का स्वरूप है। चित्त का स्वरूप प्रतिष्ठित, अस्वाभाविक, स्वाभाविक वृत्तियों का अभाव, ऐसा स्वरूप है। तो अब यहाँ पे वृत्ति का स्वरूप भी चित्त के स्वरूप जैसा हो जाएगा। स्थिति या गति कैसी है उसकी? ऊँचे योगियों वाली। जैसे ऊंचो योगियों की स्थिति होती है, वैसी निरुद्ध अवस्था वालों की स्थिति होती है। निमित्त धर्म क्या होगा? पर वैराग्य। और प्रवृत्ति इनकी दृष्टा का, दृष्टा की स्वरूप स्थिति मतलब आत्मा की जो रियल स्थिति है वो यहाँ पे अटेंड हो जाएगी। Hope you like this video. Please hit the subscribe and like button. Thank you.